क्या आप भी ETF की मदद से ट्रेड करके शॉर्ट टर्म यानी तीन से छह महीने में ही 20 से 25 परसेंट तक के रिटर्न्स कमाना चाहते हैं? तो फिर ये वीडियो आपके लिए ही है। आज की इस video में हम जानेंगे कि कैसे आप ETF की मदद से sector rotation करके बढ़िया रिटर्न्स कमा सकते हैं। इस तरीके के लिए आपको पता होना चाहिए कि कौन सा सेक्टर अभी ब्रेकआउट हो रहा है, जिसके बारे में हम इस video में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि ये sector rotation का मतलब क्या होता है। तो इसमें आपको करना क्या है कि समय को देखते हुए आपको स्ट्रेटेजिकली अलग-अलग sectors में ETF या फिर म्यूचुअल फंड के माध्यम से इन्वेस्ट करना है। वैसे अगर उस सेक्टर का ETF मौजूद है तब तो बहुत ही बढ़िया है और इसी को प्रेफरेंस देना है, नहीं तो आप इंडेक्स फंड भी ले सकते हैं। तो किस सेक्टर में आप इन्वेस्ट करेंगे, इसके लिए आपको अभी का इकोनॉमिक और मार्केट कंडीशन पर ध्यान देना होगा। चिंता ना करें, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है और इसके बारे में आपको बस अभी बताऊंगा। तो इस ETF trading strategy में सबसे जरूरी है कि आप बहुत ब्रॉड इंडेक्स पर न जाएं, जैसे Nifty 50, Sensex, mid cap 150, small cap 250 इत्यादि, क्योंकि ये हर तरह के sectors में फैले रहते हैं और अधिक diversified होते हैं। अधिक डाइवर्सिफिकेशन में आपको लॉन्ग टर्म में तो ठीक है, पर शॉर्ट टर्म यानी तीन से छह महीनों में कुछ खास फायदा नहीं मिल पाएगा। एक जरूरी बात यह है कि इस strategy के लिए आपको थोड़ा बहुत टेक्निकल एनालिसिस यानी चार्ट देखना और सेक्टर के ब्रेकआउट को पता करना आना चाहिए, यानी आपको थोड़ा बहुत etf trading का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। वैसे अगर आप नए हैं और बेसिक टेक्निकल एनालिसिस और कैंडलस्टिक चार्ट के बारे में जानना चाहते हैं तब हमारा ये ब्लॉग पढ़ें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और सबसे जरूरी बात जो इस strategy में आपको ध्यान रखनी है वो है कि आप पहले से ही अपना रिटर्न का टारगेट बना लें। जैसे मैं 20 से 25% का टारगेट रखता हूं और इससे ऊपर मिल गया तो बढ़िया है। वैसे कोई भी बुरी स्थिति में जैसे कोई वॉर या कोविड जैसी सिचुएशन आ जाती है तब आपको अपनी पोजीशन काटनी भी पड़ सकती है। आप अपना लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग जारी रखें और इस etf strategy के लिए कुल 10% अमाउंट ही allocate करें, पूरा पैसा नहीं, यानी आप अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेंटेन करके चलें। अब आइए पूरे तरीके को समझें कि आखिर ये sector rotation वाली etf trading strategy है क्या। तो आपको जो भी ब्रेकआउट वाले sectors हैं उनके तीन से पांच ETF लेने हैं। मैं तो कहूंगा कि तीन तक ही रखें, पर पांच से अधिक न जाएं। अगर आप हर सेक्टर में घुसेंगे तब भी आपको बढ़िया प्रॉफिट नहीं होगा। तो आपको इन्वेस्ट करना है अपने गोल और रिटर्न परसेंटेज के हिसाब से तीन से छह महीनों तक, जब तक ये सेक्टर तेज रहता है। देखिए, अगर आपको लगता है कि कोई विशेष सेक्टर और लंबा चल रहा है तब इसमें आप और अधिक भी इन्वेस्टेड रह सकते हैं, पर ध्यान रखें कि सेक्टोरल ETF को अधिक लंबा ना रखें। फिर आप समय-समय पर अपने रिस्क रिवॉर्ड को देखते हुए इन ETF से प्रॉफिट बुक करते रहें। जैसे देखिए यहाँ पर आपने ETF 1 को ऐसे ही छोड़ दिया, पर ETF 2 और 3 को बेच दिया। अब आपने जो भी सेक्टोरल ETF बेचा उसकी जगह पर दूसरा सेक्टर लें। जैसे आप देखें कि यहाँ पर ETF 2 और 3 को बेच करके हमने यहाँ पर 6 और 7 से रिप्लेस कर लिया। तो यही प्रक्रिया चलती रहेगी और आप उस समय के चलने वाले सेक्टर से पैसा बनाते रहेंगे। पर इस स्ट्रेटजी को पूरी तरह से सीखने के लिए आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी होगी, पर यह अधिक मुश्किल नहीं है, आप ट्राई करके देख लें। अब ये तो हो गई पूरी कहानी, पर असल बात यह है कि कैसे किसी खास सेक्टर को आइडेंटिफाई किया जाए। तो इसके लिए कुल 5 तरीके हैं, जिनमें आखिरी के 3 तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए बने रहें हमारे साथ। तो सबसे पहला मेथड है कि हर तरह के अपडेट्स पर अपनी निगाह रखें और रिसर्च करें कि अभी कौन सा ट्रेंड चल रहा है, इंडस्ट्री किस तरफ जा रही है, उसका फोकस किधर है, सरकार के रेगुलेशन किस क्षेत्र में अधिक बन रहे हैं, लगातार क्या न्यूज आ रही है। इसके लिए आप लेटेस्ट फाइनेंशियल न्यूज और अपडेट्स देखते रहें। तो नए-नए न्यूज और अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए आप देख सकते हैं स्टॉक एज ऐप, जिसे अगर आप इंस्टॉल करते हैं और मेरा कोड I N H hundred use करते हैं तब आपको मिलता है स्टॉक एज का एक महीने का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन बिल्कुल मुफ्त। डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है। अब जैसे आप यहाँ पर स्टॉक एज का ये स्क्रीनशॉट देखें, जहां पर सभी लेटेस्ट न्यूज और अपडेट्स आ जाती है सबसे पहले। अब अगला सबसे जरूरी कदम है कि आप इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जैसे जीडीपी ग्रोथ, रोजगार का डेटा, महंगाई डेटा और ब्याज दरों में क्या बदलाव हुआ, इन सब पर भी निगाह बनाए रखें। आपको लग रहा होगा कि इन सब का क्या यूज है, तब आप गलत हैं। उदाहरण के लिए बढ़ते और घटते हुए ब्याज दरों का असर सबसे पहले बैंकिंग सेक्टर पर ही पड़ता है। अब आता है सबसे जरूरी और सटीक तरीका, जो है टेक्निकल एनालिसिस, जिसकी मदद से आप सेक्टर के ट्रेंड्स, सपोर्ट और रेजिस्टेंस और ब्रेकआउट लेवल निकाल सकते हैं। चलिए इसके लिए आपको एक उदाहरण देता हूं मेरे पिछले एक वीडियो का, सुनिए आप। बेहतरीन ETF के बारे में जो सिर्फ और सिर्फ पब्लिक सेक्टर बैंक्स में इन्वेस्ट करता है और इसके द्वारा इन पब्लिक सेक्टर बैंक्स में आई हुई तेजी का आप फायदा बड़े ही आसानी से ले सकते हैं। तो उस ETF का नाम है Nippon India ETF Nifty PSU bank 20 और आज की डेट में इसमें लगभग 1.32% की तेजी आई है और ये 44.59 पर बंद हुआ है। अब अगर बात की जाए इसके टेक्निकल्स की, तो आप देख सकते हैं कि इसका डेली चार्ट है और अभी ये काफी समय से कंसोलिडेशन जोन में है। वहीं पर आज के दिन इसने लगभग साढ़े चौवालीस रुपए के इंपॉर्टेंट स्तर को तोड़ा है। अब अगर ये 45 रुपए से ऊपर निकल जाता है तो फिर अगला इसका पॉइंट होगा 48 रुपए और उसके बाद इसका सबसे हाईएस्ट लेवल 53 रुपए। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अब वॉल्यूम्स भी ठीक-ठाक आना शुरू हो चुके हैं, तो आने वाले समय में ये ETF काफी तेज भाग सकता है। तो आपने सुना पीएसयू बैंकिंग सेक्टर ETF का मेरा पुराना रिव्यू, जिसका ब्रेकआउट हो गया जैसा मैंने आपको अपने पुराने video में बताया था, और अगर इसे अब तक किसी ने होल्ड किया होता तब उस प्राइस से अभी तक ये हो गया लगभग 77 रुपीस के आसपास, यानी करीब 45 से 77 रुपए, यानी ये हुआ लगभग 70% का रिटर्न करीब करीब 8 से 9 महीने में। मान लें अगर इसे किसी ने 5 से 6 महीने में ही बेच दिया होता तब भी 25 से 30% तो रिटर्न निकल ही जाता। तो आप समझ गए होंगे टेक्निकल एनालिसिस की इंपॉर्टेंट ETF trading में। अब अगला मेथड है जिससे आप ब्रेकआउट पता कर सकते हैं, वह है कि आप फाइनेंशियल वेबसाइट से sectors को स्कैन करते रहें कि अभी कौन सा तेज चल रहा है। जैसे ये स्क्रीनशॉट देखें जो 8 फरवरी का ही है और इसमें 3 महीने का एक फिल्टर लगाया गया है। तो आप सबसे अधिक रिटर्न वाले सेक्टर देखें, infra, oil and gas, PSU, power और रियलिटी। इसका मतलब इन सब sectors में अभी कुछ समय से तेजी चल रही है। अब एक और तरीका है जिसका उपयोग आप डेली बेसिस पर करें और इसकी मदद से आप ट्रेंडिंग स्टॉक्स पर निगाह बनाए रखें। इसमें आप 52 वीक्स हाई और ऑल टाइम हाई स्टॉक्स पर विशेष ध्यान रखें। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर कोई स्टॉक लगातार 52 वीक्स हाई या ऑल टाइम हाई बना रहा है तब आप उस sectors के बाकी स्टॉक्स भी देखें, क्या वह भी लगातार हाई बना रहा है। तो इस तरह से आप उस ब्रेकआउट सेक्टर के बारे में पता कर सकते हैं। इसके लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप स्टॉक एज का ट्रेंडिंग स्टॉक वाला सेक्शन स्कैन करते रहें, जहां पर आपको मिलता है price movers, volume shockers, 52 week high, all time high जैसे स्टॉक हमेशा अपडेटेड। अब यहां देखिए ये 8 फरवरी का डेटा है। अब देखिए यहां पर अधिकतर ऑयल एंड गैस और पावर के स्टॉक्स लगातार आ रहे हैं और ये 52 वीक हाई बना रहे हैं। और वैसे भी आपने सेक्टर ब्रेकआउट में देखा कि ऑयल एंड गैस कुछ समय से तेज ही चल रहा है। तो आपको करना क्या है कि जो भी सेक्टर आपने आइडेंटिफाई किए उसके ETF आपको लेने हैं। अब जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लें कि आपको ऑयल एंड गैस या पावर से रिलेटेड कोई ETF लेना है, पर ये ETF अभी मार्केट में मौजूद नहीं है, तो फिर इसके लिए आप cpse etf को देख सकते हैं, जिसमें एनर्जी और पावर स्टॉक्स का करीब 70% है। और सबसे बड़ी बात, इसमें जो भी स्टॉक्स हैं वह सारे पीएसयू हैं और आपने देखा कि पीएसयू सेक्टर भी काफी समय से तेज चल रहा है। तो एक प्रकार से देखेंगे कि cpse etf में आपको दोनों चीजें एक साथ मिल गई। इसी तरीके से आपने देखा कि इंफ्रा सेक्टर भी काफी तेज था, तो इसके लिए इंफ्रा 20 ETF भी मार्केट में मौजूद है, जिसे लेकर के शॉर्ट टर्म ट्रेड लिया जा सकता है। पर ध्यान रखें, इन सब ETF में मेरी निवेश की कोई राय नहीं है और ये आपको केवल एक उदाहरण के लिए बताए गए हैं। वैसे ETF के अलावा अगर आप स्टॉक्स में भी शॉर्ट टर्म ट्रेड करके पैसा बनाना चाहते हैं, खासकर उस समय जब मार्केट अपने हाई पर है, तब इस खास तरीके के बारे में जानने के लिए देखें यह video.